कल खेला गया था delhi capitals और gujarat giants के बीच में शानदार मुकाबला। जब gujarat giants चेज करने के लिए आई थी तो ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं वो चेज कर ले जाएगी स्कोर, लेकिन gujarat giants को 25 रनों से हार का सामना करना पड़ा। आपको बताते कि delhi capitals अभी भी पॉइंट्स टेबल पे नंबर वन पे काबिज है।
बिल्कुल सता, जिस तरीके से कल हमने दिल्ली और गुजरात का मुकाबला देखा, लगातार पहले भी तीन मुकाबले गुजरात हार चुकी है। कल चौथा मुकाबला था जहां एक उम्मीद की किरण थी कि WPL में आप एक मुकाबला जीत जाएंगे, अभी तक एक भी मुकाबला नहीं जीत पाए हैं, वहां पर भी आपको हार का सामना करना पड़ा। और सबसे शर्मनाक बात मेरे लिए यह है कि आपकी फील्डिंग बहुत खराब हुई, जहां पर आपको एक्स्ट्रा एफर्ट दिखाना चाहिए था, थोड़ा एक्स्ट्रा मतलब कमबैक वाली पारी खेलनी चाहिए थी, वहां पर ना तो फील्डिंग अच्छी हुई, ना तो बल्लेबाजी, ना तो गेंदबाजी। बल्लेबाजी की बात करें तो सिर्फ गार्डनर का बल्ला चला, लगभग 40 रन की पारी खेली, उसके अलावा किसी ने स्कोर ही नहीं बनाया।
हम्म।
गेंदबाजी में भी गार्डनर ने दो विकेट चटकाए और अगर हम बात करें उसके बाद मेघना सिंह ने चार विकेट चटकाए। तो टीम वर्क नहीं दिख रहा है गुजरात की टीम की ओर से, कहीं ना कहीं वही कारण। और सबसे बड़ा ड्रॉबैक तो फील्डिंग होगा, जिस तरीके से मतलब लगभग चार कैच मैंने देखा कि मतलब हाथों से छूट गया, तो इतना ब्लंडर तो कहीं ना कहीं आपको यही खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
हम्म। बिल्कुल, delhi capitals पहले बल्लेबाजी करने आई थी, meg laning ने 50 रन बनाए हैं। आपको बता दें 163 रन बनाए थे, 164 का टारगेट दिया था गुजरात को।
बिल्कुल
एक बार चलिए स्कोर कार्ड पे नजर डाल लेते हैं, उसके बाद से यहाँ पे आप देखेंगे कि meg laning ने 55 रन बनाए थे 41 गेंदों में, alice capsey ने बनाए थे 27 रन 17 गेंदों में। वहीं अगर गुजरात की तरफ से बात करें तो मेघना सिंह ने सैंतीस रन दे के चार विकेट झटके थे, asleigh gardener ने सैंतीस रन दे के दो विकेट झटके थे। वहीं gujarat giants की बल्लेबाजी पे आ जाए तो asleigh gardener ने चालीस रन बनाए थे और फीबी लिचफील्ड ने बनाए थे सिर्फ और सिर्फ पंद्रह रन। radha yadav ने delhi capitals की तरफ से बीस रन देके तीन विकेट चटकाए थे और jess jonassen ने बाईस रन देके तीन विकेट चटकाए थे। jess jonassen को Divyanshu player of the match का अवार्ड भी मिला है।
बिल्कुल बिल्कुल, जिस तरीके से अगर हम स्कोर कार्ड पे नज़र डालेंगे गुजरात की टीम का परफॉर्मेंस देख सकते हैं कितना खराब।
हम्म।
अगर हम बात कर रहे हैं दिल्ली की गेंदबाजी की तो radha yadav ने चार ओवर डाले, तीन विकेट चटका और सबसे इंपॉर्टेंट बात इनकी गेंदबाजी में सिर्फ बीस रन आए। और वही हम जेमसन्स की बात करें तो उनके भी चार ओवर में सिर्फ बाईस रन आए और तीन विकेट गिरे। अगर हम देखेंगे गुजरात की गेंदबाजी की ओर तो गेंदबाजी मेघना सिंह ने काफ़ी अच्छी की है, चार ओवर में चार विकेट चटकाए, लेकिन रन काफ़ी दिए हैं मेघना ने भी, गार्डनर ने भी बखूबी मतलब अच्छा परफॉर्म किया है गेंदबाजी से, बल्लेबाजी से, लेकिन रन खूब आए तो कहीं ना कहीं ड्रॉबैक रहा है, काफी पिटाई हुई है। लेकिन उसके बावजूद भी श्वेता मुझे ये नहीं लगता कि एक सौ तिरसठ रन का जो स्कोर है बहुत ज्यादा है। जिस तरीके से आपका परफॉर्मेंस हुआ आप उसको आसानी से चेस कर सकते थे, लेकिन जिस तरीके से बल्लेबाजों ने परफॉर्म किया बहुत खर्म, मतलब शर्मनाक परफॉर्मेंस मेरे हिसाब से था, क्योंकि आपका सेकंड हाईएस्ट स्कोर पंद्रह रन है जो कि लिचफील्ड ने बनाए, तो इस तरीके से तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। मुझे लगता है लगातार चार मैच हार रहे हैं और उसके बाद तीन मैच हारा, फिर चौथा भी यही हाल है, तो फिर दिक्कत होने वाली है। और दिल्ली ने जिस तरीके से परफॉर्म किया, mi को पीछे छोड़कर एक नंबर पर इस समय पहुंच गई है।
बिल्कुल, फीबी लिचफील्ड की बात करें तो जब वो बल्लेबाजी करने आए थे तो कुछ अच्छे शॉट्स उन्होंने लगाए थे, ऐसा लग रहा था कि भाई चेस तो हो ही जाएगा ये स्कोर।
बिल्कुल।
और सबसे बड़ी बात है कि जब गुजरात बल्लेबाजी करने के लिए आई तो स्टार्टिंग में उनका मतलब ओपनिंग प्लेयर जो था एक मतलब जीरो रन पे आउट होकर चली गई, फिर बेथ मोनी और उसके बाद से हम बात करें तो फीबी लिचफील्ड आई थी, वो उन दोनों में थोड़ा ऐसा लगता था कि पार्टनरशिप बनेगी बनेगी।
बिल्कुल।
पंद्रह बॉल पंद्रह बॉल उन लोगों ने खेल लिया था और पंद्रह बॉल तक एक भी रन नहीं आया था, एक रन वो भी आया था, वो भी लेग बाय कर रहा था, बल्ले से एक रन भी नहीं आया था।
बिल्कुल।
बेथ मोनी कप्तान है, वैसे तो पिछले सीजन वो खेल नहीं पाई थी, रूल्ड आउट हो गई थी, लेकिन इस बार जब आई है तो इतने फॉर्म में कुछ नजर आ नहीं रही, क्योंकि अब हम अगर delhi capitals की बात करें तो Meg Lanning ने चाहे कोई रन बनाए ना बनाए, Meg Lanning फॉर्म में रहती है, वो रन बनाती हैं।
बिल्कुल।
यहाँ भी उन्होंने पचपन रनों की पारी खेली, लेकिन वही बेथ मूनी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं समझी और किसी बल्लेबाज ने asleigh gardener को छोड़ दे तो किसी बल्लेबाज ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं समझी। हालांकि इतना बहुत ज्यादा स्कोर नहीं था कि 180 190 आपको चेस करना हो, आ, ऐसा स्कोर था कि आप चेस कर सकते हो, आपके पास ऐसा विस्फोटक बल्लेबाज भी थे कि आप चेस कर सकते हो।
बिल्कुल श्वेता,
एक चेंजेस एक चेंज में देखने को मिला, हरलीन देओल नहीं खेल रही थी, हरलीन देओल आती थी खेलती थी, इतना अच्छा फॉर्म नहीं था, टेस्ट वाली पारी पारी वो खेलते हुए नजर आती थी, वो नहीं खेलते हुए नजर आई gujarat giants की तरफ से।
बिल्कुल।
तो gujarat giants की मतलब अभी तक खाता भी उनका नहीं खुला है, काफी बुरा हाल है उनका WPL में।
बिल्कुल, जहां आप लगातार तीन मैच हारते हैं वहां पे आपको सीखना चाहिए और उसके बावजूद इसी मैच में जब आप गेंदबाजी कर रहे थे आपने इतने कैचेस छोड़े गुजरात की टीम ने, वहां से भी आपने नहीं सीखा कि कैचेस ड्रॉप हुए, ठीक ठाक रन बना लिए विपक्षी टीम ने, उसके बावजूद फिर बल्लेबाजी में भी वही गैर जिम्मेदारी वाला शॉट, वही गैर जिम्मेदारी के तरीके से पारी खेली गई, मतलब कोई टीम वर्क नजर नहीं आया। तो उसी का ये नतीजा है कि इस समय आखिरी पर है पॉइंट्स टेबल में गुजरात की टीम, जिस तरीके का कल परफॉर्मेंस हुआ। बाकी आपकी क्या राय है दिल्ली और गुजरात के इस परफॉर्मेंस पे? गुजरात इस समय लास्ट पे है, दिल्ली फर्स्ट पे है, तो जो भी आपकी राय है कमेंट बॉक्स में दीजिए और जाते जाते toofan sports को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।